सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें एंड कमेंट करें। Thank.
हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome to the BS30 Study World. Study world में आपका स्वागत है। लास्ट क्लास में अपन ने डिस्कस किया था अबाउट द function, function क्या होते थे। आज अपन डिस्कस करेंगे Limits के बारे में। Limits इसका सेकंड पार्ट है जिसमें आपके पास में देखा, पहले अपन ने function के बारे में पढ़ा था, आज अपन पढ़ेंगे किसके बारे में, Limits के बारे में। तो Limits क्या होती है, किसी भी function पर अगर अपने पास में किसी function की वह वैल्यू जब x बराबर a पर अपन को कौन सी वैल्यू मिले, अनडिफाइंड वैल्यू मिले या इनफाइनाइट वैल्यू मिले, देन अपन यूज करते हैं किसको, Limits का यूज करते हैं। फिर अपन किसका यूज करते हैं, Limits फाइंड आउट की जाती है। तो तब अपन क्या करते हैं कि x बराबर अगर a पर अपन को अनडिफाइंड वैल्यू या इनफाइनाइट वैल्यू मिलती है तो उस कंडीशन में अपन क्या कर देते हैं, x बराबर a प्लस एच पर वैल्यू फाइंड आउट की जाती है या a माइनस एच पर वैल्यू फाइंड आउट की जाती है। जहाँ जो h क्या है, h क्या है अपने पास में बहुत ही स्मॉलेस्ट वैल्यू है, बहुत ही वो क्या है आपके पास स्मॉल वैल्यू, स्मॉल वैल्यू है कहलाती है, small value. So that that is the known as a limit value x बराबर ए पर। तो जो अब अपन ए, ए प्लस एच और ए माइनस एच निकालते हैं, a minus h find out करते हैं, तो that value is known as a कौन सी वैल्यू कहलाते हैं आपके पास में, Limits वैल्यू कहलाते हैं। इनको ही अपन क्या बोल सकते हैं, Limits वैल्यू बोलते हैं। मीन्स जब अपन को x बराबर a पर कोई भी function अनडिफाइंड मिले, कोई भी जिसकी वैल्यू अपन फाइंड आउट नहीं कर सकते, ऐसा कोई भी वैल्यू मिलती है, तो उस केस में अपन क्या फाइंड आउट करते हैं, Limits वैल्यू फाइंड आउट की जाते हैं। जब अपन को क्या किया जाता है कि वो खुद थोड़ा सा एक स्मॉल अमाउंट तो अपन क्या कर देते हैं उसमें ऐड कर देते हैं, जिसको अपन बोल दिया जाता है एच, एच को अपन ऐड कर देते हैं और उसमें से ही थोड़ा सा अमाउंट क्या कर देते हैं अपन माइनस कर देते हैं, जिसको बोल दिए, जिसको भी अपन एच है वो स्मॉलेस्ट वैल्यू है। तो जब अपन एच प्लस कर देते हैं तब उसको बोल दिया जाता है राइट हैंड limit, और जब एच माइनस कर दिया जाता है, कर दिया जाता है उसको बोल देते हैं अपन लेफ्ट limit. और जब ये राइट हैंड limit और लेफ्ट हैंड limit निकाला जाता है तो इन्हीं को बोला जाता है क्या, Limits वैल्यू। किस पर, x बराबर ए पर। x बराबर ए पर अपन निकालते हैं तो उसको बोला जाता है Limits वैल्यू। अब देखिए कुछ एक एग्जाम्पल लेते हैं अपन, जैसे कि आपको पता चल रहा होगा कि x f x equal to आपके पास एक function दे रखा है, क्या दे रखा है, एक्स स्क्वायर माइनस के नाइन, एक्स स्क्वायर माइनस के नाइन अपॉन एक्स माइनस के थ्री, एट द एक्स बराबर थ्री पर अपन को क्या निकालना है, इस function की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। इस function की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो अभी देखिएगा इसमें अपन निकालते हैं, अगर डायरेक्टली अपन ये इस तरीके से अपन डिनोट किया जाता है क्या, limit x tends to three, क्या function दे रखा है आपके पास में, एक्स स्क्वायर माइनस के नाइन अपॉन एक्स माइनस के थ्री।
अगर यहीं पर मैं सपोज दैट एक्स बराबर जब मैं limit उठाते हैं तो एक्स बराबर क्या वैल्यू पुट कर देते हैं अपने पास में थ्री वैल्यू पुट कर देता है, थ्री वैल्यू पुट कर देते हैं तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपके पास में नाइन माइनस के नाइन अपॉन थ्री माइनस के थ्री, ये क्या हो जाएगा आपके पास में जीरो अपॉन जीरो, that is known as a undefined value. इसको अपन क्या बोल देते हैं, अनडिफाइंड वैल्यू बोल सकते हैं या इनफाइनाइट वैल्यू बोल सकते हैं। इनको अपन डिफाइन नहीं कर सकते। तो इस केस में अपन क्या करते हैं, डिफाइन वैल्यू में चेंज करने के लिए अपन क्या फाइंड आउट करते हैं, Limits फाइंड आउट करते हैं। क्या फाइंड आउट करते हैं, Limits फाइंड आउट करते हैं। उस केस में अपन क्या करेंगे, अब देखिए कुछ स्मॉल अमाउंट अपन क्या कर देंगे उसमें से माइनस कर देंगे और कुछ स्मॉल अमाउंट क्या कर देंगे अपन उसमें से प्लस कर देंगे। किसमें से, थ्री में से। एक्स बराबर थ्री पर ही तो पूछ रहा है, जो अपन एक्स बराबर ए था उसको कंपेयर कर रहे हैं अपन एक्स बराबर थ्री पर, तो इससे अपन क्या कर देते हैं, अपन कंपेयर करते हैं। तो इसमें से अपन कुछ अमाउंट, जैसे मान लो अगर मैं टू पॉइंट नाइन नाइन पर निकाल सकता हूँ, टू पॉइंट ट्रिपल नाइन पर निकाल सकता हूँ, ठीक है, टू पॉइंट और डबल नाइन पर निकाल सकता हूँ, मतलब कुछ स्मॉल अमाउंट इसमें से क्या कर दूँ मैं, माइनस कर दूँ। तो जब मैं माइनस कर देता हूँ तो उसमें से अपन निकालेंगे तो उस वाली वैल्यू को क्या बोल दिया जाएगा, जब इस पर वैल्यू निकालेंगे अपन तो उस पर वैल्यू अपन को क्या मिल जाएगी, डिफाइंड वैल्यू मिल जाएगी। तो जब अपन थ्री में से अगर मान लो मैं लिख देता हूँ कि x बराबर थ्री माइनस के h, that is known as क्या, एल एच एल, इसको बोला जाता है left hand limit at x बराबर किस पे, थ्री पर। जब अपन h माइनस कर देते हैं थ्री में से तो अपन इसको बोल दिया जाता है left hand limit h at x बराबर थ्री। जब अपन थ्री में से क्या करते हैं, माइनस करते हैं तब। इसी तरीके से अपन कुछ स्मॉल अमाउंट क्या कर सकते हैं, अब ऐड भी कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। तो उस केस में अपने पास में क्या हो जाएगा कि जब अपने पास में x बराबर अपने पास में क्या हो जाएगा थ्री पॉइंट जीरो वन या थ्री पॉइंट जीरो जीरो वन या इसी को अपन बोल सकते हैं थ्री पॉइंट जीरो जीरो वन, ये अपन अमाउंट क्या लेकर सकते हैं, ले सकते हैं। तो इसमें तो क्या किया है अपन ने, एक स्मॉल अमाउंट क्या कर दिया अपन ने, ऐड कर दिया है। तो ऐड कर दिया तो इसको अपन क्या बोल सकते हैं कि x बराबर क्या बोल सकते हैं, three plus h, three plus h, और इसी को बोल देते हैं अपन क्या, R H L, right hand limit. इसको अपन क्या बोल सकते हैं, राइट हैंड limit. तो इस तरीके से अपन क्या फाइंड आउट करते हैं, एट किस के बराबर, एक्स बराबर थ्री पर रजिए क्या हो जाती है आपके पास राइट हैंड limit. और जो एच है वो क्या है आपके पास, स्मॉल अमाउंट है। अब देखिए इसको सॉल्व करने के डिफरेंट डिफरेंट तरीके होते हैं। क्या क्या तरीके होते हैं, जब भी अपन Limits होती है उनको अपन सॉल्व करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट तरीके यूज में लिए जाते हैं। जैसे सपोज दैट पहले ही अपन इसी वाले इसको क्वेश्चन को सॉल्व करें, इसमें अपन Limits वैल्यू फाइंड आउट करें तो देखिए किस तरीके से फाइंड आउट करते हैं।
अगर मैं डायरेक्टली यहीं अगर मैं Limits रख देता हूँ तो यहाँ पर मैं Limits रखता हूँ तो ये वो वैल्यू क्या मिल जाएगी मेरे को, अनडिफाइंड वैल्यू मिल रही है। क्या मिल रही है, जीरो पॉइंट जीरो मिल रही है। तो उस केस में मैंने क्या करूँगा, पहले इसको सिंप्लीफाई करूँगा, सिंप्लीफिकेशन करूँगा। तो सिंप्लीफिकेशन क्या करूँगा मैं, इसको अपन लिख सकते हैं क्या कि limit x tends to क्या है थ्री, x tends to three बोल रहा है। क्या है आपके पास में function एक्स स्क्वायर माइनस के नाइन अपॉन एक्स माइनस के थ्री, ये अपने पास में दे रखा है। तो इस केस में क्या करना है, अगर आपने यहीं पर Limits रख दिया तो ये क्या दे देगा आपके पास, अनडिफाइंड वैल्यू दे देगा। क्या दे देगा, जीरो पॉइंट जीरो। तो उस केस में अपन के पास में क्या करना होगा, इसको अपन पहले सिंप्लीफाई करेंगे। सिंप्लीफाई करेंगे तो सिंप्लीफाई करने के लिए आपके पास में क्या होना चाहिए, इसको देखिएगा, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, एक्स स्क्वायर माइनस के थ्री का स्क्वायर अपॉन एक्स माइनस के थ्री, इसको मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ। और ये क्या चल रहा है आपके पास, limit x tends to three, ये चल रहा है अपने पास में, एक्स टेंड्स टू थ्री चल रहा है। अब इसी केस में आपके पास में पता होगा ए स्क्वायर माइनस के बी स्क्वायर बराबर क्या होता है आपके पास में, ए प्लस बी और ए माइनस के बी, ए प्लस बी और ए माइनस बी, ये होता है आपके पास। इसकी जगह पर ये रख दोगे तो रखो, इसको अपन पुट कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा आपके पास है, limit x tends to three बराबर आपके पास में क्या हो जाएगा, एक्स प्लस थ्री मल्टीप्लाइड में क्या हो जाएगा, एक्स माइनस के थ्री अपॉन एक्स माइनस के थ्री, ये हो गया। अब एक्स माइनस थ्री से x minus three cancel out हो गया। अब आपका आपस में क्या हो जाएगा आपके पास में limit x tends to three और इसके बाद में क्या बच गया आपके पास एक्स प्लस थ्री। अब एक्स की जगह पे क्या रख दोगे आप थ्री, limit हटा दोगे तो ये क्या हो जाएगा आपके पास में थ्री प्लस थ्री इक्वल टू कितना आ जाएगा आपके पास में सिक्स। उस केस में आपके पास में कितना आ गया वैल्यू, सिक्स आ गई। पहले कितना आ रहा था आपके पास में जीरो पॉइंट जीरो। तो इस तरीके से अपन क्या फाइंड आउट करते हैं, Limits वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। तो that method is known as a simplification method. इस वाले मेथड को क्या बोल सकते, बोल सकते हैं अपन, सिंप्लीफिकेशन मेथड। इसको क्या बोलते हैं, सिंप्लीफिकेशन मेथड। इसी तरीके के डिफरेंट डिफरेंट कई मेथड होते हैं जिनके बारे में अपन डिस्कस करेंगे। देखिएगा, पहला मेथड तो आपके पास क्या है, आपके पास सिंप्लीफिकेशन मेथड, ठीक है। दूसरा मेथड तो सिंप्लीफिकेशन मेथड आ गया समझ में। इसी तरीके से दूसरा मेथड होता है आपके पास में क्या है, सब्सटीट्यूशन मेथड। उसको अपन क्या बोलते हैं, सब्सटीट्यूशन मेथड। तो देखिएगा दूसरा आपके पास में कौन सा है, सब्सटीट्यूशन मेथड। देखिएगा आपके पास में कौन सा मेथड है आपके, पहला मेथड तो हो गया आपके पास में कौन सा, सिंप्लीफिकेशन, सिंप्लीफिकेशन मेथड, ठीक है। दूसरा था आपके पास में सब्सटीट्यूशन मेथड, सब्सटीट्यूशन मेथड। तीसरा है आपके पास में, हाँ तो दूसरा क्या था आपके पास में, सब्सटीट्यूशन मेथड। इसमें डायरेक्टली आप क्या करोगे कि जो Limits है डायरेक्टली क्या कर दोगे, सब्सटीट्यूट कर दोगे। तो सब्सटीट्यूट कर दोगे तो ये क्या हो जाएगा आपके पास में, ये हो जाएगा आपके पास में क्या, Limit हटा दोगे तो डायरेक्टली x बराबर क्या पुट कर दोगे, टू पुट कर दोगे। तो ये हो जाएगा आपके पास में क्या, टू का क्यू माइनस के ट्वेंटी सेवन। तो टू का क्यू कितना हो जाता है आपके पास में, एट, और एट माइनस के ट्वेंटी सेवन कर दोगे तो एट माइनस ट्वेंटी सेवन बराबर आपके पास में कितना आ जाएगा, माइनस के नाइनटीन। तो इससे तो अपन डायरेक्टली क्या कर देते हैं, Limits को सब्सटीट्यूट कर देते हैं। पर ये जब करते हैं जब अपने पास में वैल्यू कैसी मिलती है, डिफाइन वैल्यू मिलती है, तो अपन डायरेक्टली क्या करते हैं, limit को सब्सटीट्यूट कर सकते हैं। ठीक है, उस केस में अपन क्या कर देते हैं, limit सब्सटीट्यूट कर देते हैं उस केस में। और तीसरा है आपके पास में रेशनलाइजेशन मेथड। तीसरा क्या है आपके पास में, रेशनलाइजेशन मेथड। रेशनलाइजेशन मेथड इसमें क्या किया जाता है, जब आपको मैं बता दूं कि अपने पास में रूट में वैल्यू दे रखी होती है तो उस केस में अपन को क्या करना होता है, जो आपके डिनोमिनेटर होता है, डिनोमिनेटर के साथ में जिसको अपन हिंदी में बोल सकते हैं, डिनोमिनेटर का परमेयीकरण किया जाता है। डिनोमिनेटर का मतलब अपोजिट साइन का अपन ऊपर नीचे क्या कर देते हैं, मल्टीप्लिकेशन कर दिया जाता है। तो उस केस से अपन क्या करते हैं, उसको यूज करते हैं अपन किस में, जब अपने पास रूट्स में वैल्यू होती है उस केस में अपन क्या यूज करते हैं, रेशनलाइजेशन यूज करते हैं। ठीक है, चौथा मेथड आपके पास में क्या है, चौथा मेथड है आपके पास में क्या, एक्सपेंशन मेथड। चौथा मेथड क्या है आपके पास में, एक्सपेंशन मेथड। एक्सपेंशन मेथड इसमें अपन को क्या करना होता है, जैसे ए, ए एक्स का प्रसार अपन खोलते हैं, प्रसार करते हैं, ए की पावर एक्स का अपन प्रसार खोलते हैं, ठीक है, साइन एक्स का, साइन ए एक्स का प्रसार खोलते हैं, तो उसमें अपन क्या करते हैं, किसी भी जो भी अपने पास में होता है उनका क्या कर दिया जाता है, प्रसार खोला जाता है, एक्सपेंशन खोला जाता है। ठीक है, इसी तरीके से अपन डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू को डिफरेंट डिफरेंट तरीके से अपन क्या किया जाता है, सॉल्व किया जाता है, कैलकुलेट किया जाता है। ठीक है, अब कुछ स्टैंडर्ड वैल्यू भी होती है, कुछ स्टैंडर्ड Limits भी होती हैं, वो अपने पास में स्टैंडर्ड limit कौन कौन से उनके बारे में अपन क्या किया जाएगा, डिस्कस किया जाएगा। ये तो आपके पास में क्या था, मेथड जिनसे अपन जिनके जिनका अपन यूज लेके अपन Limits को सॉल्व किया जाता है। अब कुछ स्टैंडर्ड limit है जिनके द्वारा अपन क्या है, जिनका अपन डायरेक्टली क्या करते हैं, यूज लेते हैं। तो डायरेक्टली यूज क्या लेते हैं, आपके पास स्टैंडर्ड limit क्या कौन कौन सी है, देखिए सबसे पहली limit है, अगर limit x tends to a, क्या दे रखी है आपके पास है, limit x tends to a, इसमें दे रखा है आपके पास में x की पावर n माइनस ए की power n upon x minus के ए, एक्स माइनस ए, तो डायरेक्टली इसकी limit होती है आपके पास में एन ए एन माइनस के वन, एन ए इसमें से पावर क्या हो जाती है एन माइनस के वन, ठीक है। इसी तरीके से आपके पास है, ये तो पहली limit हो गई। इसी तरीके से दूसरी limit है आपके पास है limit x tends to a, sorry x tends to zero, आपके पास में दे रखा है क्या कि a x minus one upon x, इसकी डायरेक्टली limit क्या है कि लॉग, लॉग ई ए, इसकी डायरेक्टली limit क्या है आपके पास में लॉग ई ए, इसको अपन यूज कर लेते हैं डायरेक्टली लॉग ई ए। इसी तरीके से आपके पास तीसरी है आपके पास में क्या कि limit x tends to zero e की पावर एक्स माइनस के one upon x equal to directly अपन क्या यूज करेंगे वन यूज करेंगे, इक्वल टू डायरेक्टली अपन क्या यूज करेंगे वन यूज करेंगे। तीसरी हो गई। इसी तरीके से आपके पास में चौथी है नंबर फोर्थ पे आपके पास में क्या है कि limit x tends to zero log one plus x upon x, इसके बराबर जो limit होती है वो क्या होती है आपके पास में वन होती है। इसकी जगह पर अपन डायरेक्टली क्या यूज़ करेंगे वन यूज़ करेंगे, ठीक है। इसी के साथ में आपके पास में अगली limit है कि limit फिफ्थ नंबर पे limit x tends to zero cos x, directly क्या लिखेंगे अपने पास में कॉस एक्स वन, ठीक है। यहीं पर आपके पास में सिक्स नंबर पे कॉस एक्स बराबर क्या लिख देंगे अपने पास में वन। अगर यहीं पर आपके पास में बोला जाता है कि limit x tends to zero tan x upon x बराबर इसकी जो limit होती है वो क्या होती है आपके पास में one, tan x upon x बराबर उसकी limit क्या होती है आपके पास में, बराबर limit क्या हो जाती है आपके पास में वन। तो इस तरीके से अपन ये क्या है कुछ स्टैंडर्ड limit है, इनको अपन यूज लिया जाता है एज ए अपन जब अपन Limits को सॉल्व करते हैं जब। इसी तरीके से टेन की तरह आपके पास में एक और वो लिख दिया जाता है कि limit x tends to zero क्या है आपके पास में साइन एक्स अपॉन एक्स बराबर आपके पास क्या है वन। इसको भी अपन क्या कर लेते हैं यूज में ले लेते हैं क्या limit x tends to sine x upon x, इसकी इस इसको भी अपन क्या कर लेते हैं एज ए यूज ले लेते हैं हम बराबर स्टैंडर्ड Limits के तरीके से। तो अब इसके बाद अपन को क्या करना होगा कि Limits किस तरीके से सॉल्व किए जाते हैं उन तरीके के बारे में आपने डिस्कस कर लिया है। और उसके बाद अब अपन क्या करेंगे कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे।
ठीक है, दूसरी चीज़, एक और चीज़ मैं बताना भूल गया कि जब भी आपसे एक कंडीशन पूछी जाती है कि इस x बराबर, अगर आपसे पूछा जाए कि x बराबर a पर किसी function एफ एक्स की limit exist करती है या नहीं करती है, कोई function x एफ एक्स दे रखा है और इसकी limit exist, exist करती है या नहीं करती है, तो उसकी कंडीशन ये होती है कि उस x बराबर a पर उसकी RHL मतलब राइट हैंड limit बराबर होनी चाहिए आपके पास किसके, लेफ्ट हैंड limit के, तब वो वाला function क्या कहलाएगा आपके पास में, limit, तब वो function, तब वो x बराबर a पर function की limit exist करेगी। अगर आपकी राइट हैंड limit बराबर होती है किसके, लेफ्ट हैंड limit के, तब वो function क्या हो, तब वो उस, पर, उस वाले x बराबर a पर वैल्यू या x बराबर a पर function की limit exist करती है। अगर ये बराबर नहीं होते हैं तो x बराबर a पर function की वैल्यू या सॉरी function की limit exist नहीं करती है। तो ये एक तरीके से एग्जिस्टेंस की क्या है, कंडीशन है। अगर अपने पास में ये बराबर होते हैं तो ये क्या करते हैं, limit exist करती हैं। अब इसके बेस पर अपन कुछ क्वेश्चन करेंगे, वो अपन क्वेश्चन डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास में। तो अगर ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you for watching this.
Thank you. Subscribe करें, बेल आइकन दबाएं, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। Thank you.